Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, यूके ट्रिपल एस सी ने 28 अक्टूबर 2018 को जो परीक्षा हुई थी, क्लब एग्ज़ाम हुआ था कनिष्ठ सहायक और भंडारपाल का, उसकी सेकंड मेरिट लिस्ट जारी कर दी है। तो द्वितीय यहाँ पे श्रेष्ठता सूची है ये। तो सभी अभ्यर्थी जिनका सिलेक्शन हुआ है उनको भविष्य के लिए शुभकामनाएं। आपकी मेहनत रंग लाई है। और नए अभ्यर्थी जो इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे बोलना चाहूँगा, देखिए अगर आप मेहनत करते हैं तो आपको मेहनत का फल अवश्य ही मिलता है। देखिए आजकल सेकंड लिस्ट आती है, कुछ फिर और ज्वाइन नहीं करेंगे, फिर थर्ड लिस्ट आएगी इसकी, तो आप बिल्कुल भी निराश ना हो, मेहनत करेंगे तो एक दिन उसका पॉजिटिव रिजल्ट ज़रूर आएगा। तो ये आज का ही नोटिफिकेशन है तीन सितंबर 2019 का। तो यहाँ पे बोला गया, देखिए जो पद कोड थे आशुलिपिक और कनिष्ठ सहायक के 109, 110 और 112 भंडारपाल का था, ठीक है। तो इन सभी का जो सेलेक्ट हुए हैं कैंडिडेट, इनका अभिलेख सत्यापन दिनांक 16 सितंबर 2019 को आयोग के कार्यालय में किया जाएगा। देखिए श्रेष्ठता सूची में जो अभ्यर्थी यहाँ पे आए, जिनका नाम आया है, ये सभी अपने मूल अभिलेखों की छाया प्रति के साथ, ठीक है, दो प्रतियां आपको फोटोकॉपी ले जानी होंगी, साथ ही मूल प्रतियां भी ले जाएं आप और फोटोग्राफ भी। और 9 तारीख को आप 16 सितंबर को आयोग के कार्यालय पे चले जाएं। तो कौन-कौन से कैंडिडेट हैं देख सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कनिष्ठ सहायक पद कोड 109 आप देख सकते हैं, मेरिट 65 तक आ गई यहाँ पे, ठीक है। तो वैसे ही अगला अगला जो है देखिए पोस्ट कोड यहाँ पे आपका 109.19 है, जहाँ पे उनसठ आई है देखिए मेरिट। और इसके बाद नेक्स्ट है देखिए संग्रह अमीन की पोस्ट, जिसमें 64 आई है मेरिट। और इसके बाद नेक्स्ट जो है संग्रह अमीन की है नेक्स्ट 65। तो देखिए मैं हमेशा बोलता हूँ, अगर आपने अच्छा स्कोर किया है, उत्तराखंड के जो समूहों का एग्जाम अभी काफ़ी टफ लेवल हो गया है पहले की अपेक्षा। अभी भंडारपाल में देखिए 112 में काफ़ी कम लोगों ने ज्वाइन किया है, इसका मतलब जो पहले लिस्ट आई ना उसमें काफ़ी कम लोगों ने ज्वाइन किया या पोस्ट थोड़ा इंक्रीज़ हुई है। तो भंडारपाल में काफ़ी लोगों का सिलेक्शन हुआ है। देखिए भंडारपाल में आप देख सकते हैं पैंसठ से लेकर यहाँ पे लास्ट जो मेरिट आई है 54 तक आई है। तो ऐसा ना सोचे कि कम स्कोर है तो मैं सेलेक्ट नहीं होऊंगा, आप सेलेक्ट हो जाएंगे, बशर्ते आपका स्कोर पेपर के अकॉर्डिंग होना ही चाहिए। मॉडरेट टू टफ लेवल का एग्जाम आता है तो वहाँ पे आपका कम से कम 55 प्लस स्कोर रहना चाहिए हमेशा, ठीक है। और देखिए काफ़ी इजी पेपर आता है, जब इजी टू मॉडरेट आता है तो फिर आपका 70 प्लस स्कोर होना आवश्यक है, तब आप रेस में बने रहेंगे। तो यहाँ पे पूरी लिस्ट है, ये पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे। और जितने भी अभ्यर्थी यहाँ पे सफल हुए हैं देखिए नाम देख सकते हैं आप। इनमें से आपको बताना चाहूँगा मैं कुछ एक दो नाम ऐसे हैं जिनको मैं पर्सनली काफ़ी अच्छी तरह से जानता भी हूँ, ठीक है। तो ऐसा ना सोचे कि आयोग में ज़्यादा ही कुछ ऐसा होता है, सेलेक्ट वही लोग होते हैं जो पैसा देते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। काफ़ी लोग भ्रम फैलाते हैं, अफवाहें फैलाते हैं, नए लोग विचलित हो जाते हैं, जिससे मैं आपको साफ बोलना चाहूँगा, अगर आप एक टॉपर हैं तो कोई भी घोटाला आपको सिलेक्शन से नहीं रोक सकता, ठीक है। तो फिर से एक बार सभी यहाँ पे सफल अभ्यर्थियों को शुभकामनाएं भविष्य के लिए, आप इससे भी बड़ी पोस्ट अचीव करें। मैं आपको जल्दी मिलूंगा अपने टॉपिकों के साथ। Thank you for watching, please do like and share.